शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर सिक्सटीन। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, क्लास डाल देंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम, डेट आप लोग लिख लेंगे। पापा खो गए नामक नाटक से लिए गए संवाद को ध्यान से पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब फिर से हम लोग वही अपना नाटक पढ़ेंगे, पापा खो गए। तो हमने कहाँ तक पढ़ लिया था कि किस तरह से दो लोग बातें कर रहे थे और उसके बाद हमें पता चला था कि कोई एक आदमी बच्चा किडनैप करने वाला जो था, उसने एक बच्चे को बच्ची को किडनैप करा था और कहाँ से किया था, उसके घर से ही किया था, है ना। अब हम आगे पढ़ते हैं, क्या लिखा है कौवा। अब कौवा क्या बोलता है, हम सब मिलकर कुछ करें तो इसको पापा से मिलवा सकते हैं। ठीक है, सभी उठकर कैसे? कौवा, आसान है, सुबह सुबह जब हो जाए, जो सुबह हो जाए पेड़ लाजा तो आप अपनी घनी घनी छाया इस पर किए रहें, वह आराम से देर तक सोती रहेगी। और खम्बे महाराज आप ज़रा टेढ़े होकर खड़े रहिए। खम्बा, इससे क्या होगा? कौवा, पुलिस को लगेगा एक्सीडेंट हो गया है, वो यहाँ आएगी और हमारी इस छोटी सहेली को देखेगी, वो लगाएगी इसके घर का पता। यानी अब कितनी अच्छी बात करी कौवे ने कि देखो पेड़ भाई साहब तुम ऐसे झुके खड़े रहना ताकि बच्ची सोती रहे। और इसके अलावा खंबे से कहा कि तुम हल्का सा टेढ़ा हो जाना ताकि ऐसा लगे कि मान लो एक्सीडेंट हुआ है और तुम टूट गए हो। जब इसको पता चलेगा पुलिस को कि एक्सीडेंट हुआ है तो वो खुद ही आएगी और ख़ुद ही उसके पापा के घर का पता लगा सकती है वो, है ना। तो इस तरह से आप लोग इसे लिख लेंगे। अब उसके आगे देखिए यहाँ क्या लिखा है, पुलिस सबके घर का पता मालूम करती है, यानी कि पुलिस को सबके घर का पता मालूम होता है, इसलिए वो इस बच्ची के घर का पता भी लगा देगी। खोए हुए बच्चों को उनके घर पहुंचाती है, यानी पुलिस का काम है ना ये सब, बच्चों को, खोए हुए बच्चों को घर पहुंचाना, है ना, या कोई भी आपका सामान खो जाए तो उसको ढूंढ के लाना, ये सब काम कौन करता है, हमारी मदद पुलिस करती है। तो वही वो लोग कह रहे हैं, और ख़ासतौर से कौवा, इसमें सबसे अक्लमंद इस वक्त कौन लग रहा है आपको, कौवा, है ना। आगे क्या होता है देखिए, आगे लिखा है कि अब खंबा क्या बोलेगा, खंबा रहूँगा मैं आड़ा होकर खड़ा रहूँगा, यानी ठीक है तुम कह रहे हो कोई बात नहीं, मैं वैसे ही करूँगा जैसे तुमने कहा, पर मान लो पुलिस नहीं आई तो, यानी मैं खड़ा हो गया टेढ़ा भी हो गया और अगर मान लो पुलिस नहीं आई तो, क्योंकि उसे ये भी तो डर लग रहा है ना, अगर पुलिस नहीं आई तो मैं टेढ़ा हो जाऊंगा, जिसके बाद फिर मेरा कोई काम नहीं बचेगा, है ना, मैं अपनी ज़िंदगी से चला जाऊंगा। क्योंकि भाई अगर खंबा एक बार टेढ़ा हो जाता है तो या तो उसे पुलिस आके समार सही करती है, अगर पुलिस आके उसे सही नहीं करवाती तो क्या होता है, फिर वो किसी काम का नहीं बचता। तो वही कह रहे हैं कि मैं तो टेढ़ा हो गया तुम्हारे कहने पर, लेकिन अगर पुलिस नहीं आई तो क्या होगा। कौवा, मैं बराबर यहाँ ज़ोर ज़ोर से काँव काँव करता रहूँगा, लोगों का ध्यान इधर खींचूंगा, उनकी चीज़ें अपनी चोंच में उठा उठा कर ला, लाता जाऊंगा। यानी अब वो कौवा क्या अपना प्लान बता रहा है कि अगर मान लो इतना सब कुछ होने के बावजूद भी कोई नहीं आया या पुलिस नहीं आई तो मैं दूसरा जुगाड़ ये है कि मैं लोगों की चीज़ें खींच खींच के यहाँ ले आऊँगा। जब मैं लोगों की चीज़ें छीन के लाऊंगा तो वो अपने आप ही दौड़ते दौड़ते आएंगे मेरे पीछे पीछे, और जब यहाँ आएंगे तो इस बच्ची को पड़ा देखेंगे।
सेम इन्होंने कहा, इसके अलावा मैं ज़ोर ज़ोर से चीखता रहूँगा काँव काँव करके तो मेरी चीख सुन के कोई ना कोई तो ज़रूर देखेगा कि ये कौवा क्यों चीख रहा है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं आगे आपके क्वेश्चन आंसर। मैं उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे आपका पहला प्रश्न लिखा है, यहाँ सभी मिलकर क्या करने का प्रयास कर रहे हैं, यानी यहाँ पे जो भी संवाद हुए उन संवाद का क्या अर्थ निकलता है, उससे आपको क्या लग रहा है कि यहाँ क्या हो रहा है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। अब आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, यहाँ सब मिलकर बच्ची को उसके पापा से मिलवाने का प्रयास कर रहे हैं, यानी सबकी यही कोशिश है ये किसी सूरत से ये बच्ची जो है अपने पापा से मिल सके। तो इस तरह से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। देखिए मैं शॉर्ट क्वेश्चन लिखाती हूँ, सिर्फ उतने ही जितने की ज़रूरत होती है, कभी कदार बड़े भी हो जाते हैं क्योंकि वो उससे छोटे नहीं हो पाते हैं ना। तो आप लोग कर लें, अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप लोग कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। चलिए तो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आपका यहाँ दूसरा क्वेश्चन लिखा है, कौवा पेड़ से क्या करने के लिए कहता है, यानी कौवा क्या कहता है पेड़ से कि आप क्या करेंगे। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए अब आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, कौवा पेड़ से कहता है कि सुबह जब हो जाए, यानी जब सुबह हो जाए पेड़ राजा, तो आप अपनी घनी घनी छाया इसी पर किए रहना, यानी इसी तरह से इस बच्चे के ऊपर किए रहना, वह आराम से देर तक सोती रहेगी, ठीक है। क्योंकि आप छाया दोगे, धूप की वजह से अक्सर सबकी आँख खुल जाती है, तो कहीं इस बच्ची की आँख खुल गई तो ये रोना पीटना शुरू कर देगी, या कोई इसे उठा के ले जाएगा, या हमारी बात नहीं समझ पाएगी। हम्म, तो आप इसे सुलाते रहने देना ताकि हम अपना प्रयास कर सकें, ताकि पुलिस आ जाए और हम इसको पहुँचा सकें। फिलहाल आप इसका आंसर यहाँ से यहाँ तक लिख लेंगे क्योंकि हमने स्टोरी तो पढ़ी रखी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका यहाँ तीसरा क्वेश्चन दिया गया है कि कौवा खंबे से क्या करने के लिए कहता है। अभी कौवे ने पहले क्वेश्चन में पेड़ से कुछ कहा था, अब इसमें वो किससे कह रहा है, खंबे से कह रहा है। तो चलिए देखते हैं कि उसने खंबे को क्या एडवाइस दी थी। क्या आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, खंबे महाराज आप ज़रा टेढ़े होकर खड़े रहिएगा, यानी कि आप ज़रा सा, अब कौवे ने खंबे से क्या कहा कि आप ज़रा सा टेढ़े होकर खड़े हो जाइएगा। उसका रीज़न क्या है कि अगर आप टेढ़े होकर खड़े हो जाएंगे तो मतलब ऐसा लगेगा जैसे एक्सीडेंट हो गया है और इस बच्ची की चोट लग गई जिसकी वजह से पुलिस आ जाएगी। तो इस तरह से आप इसका आंसर भी लिख लेंगे, यही वाला जो दो लाइन मैंने बताई है बस इसे ही लिखेंगे, इससे आगे लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपका चौथा क्वेश्चन यहाँ लिखा है, खंबे द्वारा पूछे गए प्रश्न कि इससे क्या होगा का कौवे ने क्या उत्तर दिया, यानी कौवा क्या उत्तर देता है जब, यानी खंबे से जब वो कहता है कि तुम भाई टेढ़े हो जाना, तो वो मतलब खंबे से कौवे ने बोल दिया, तो कौवा बोलता है कि भाई उससे मतलब सॉरी कौवे ने कहा खंबे से कि तुम टेढ़े हो जाओ, तो खंबा कौवे से बोलते हैं कि ये टेढ़ा होने से क्या फ़ायदा है, मतलब मैं अगर टेढ़ा हो जाता हूँ तो उससे क्या प्रॉफिट होगा, ये बच्ची कैसे अपने पेरेंट्स तक या अपने पापा तक पहुँच पाएगी। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि उसका कौवे ने क्या जवाब दिया।
इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, पुलिस को लगेगा कि एक्सीडेंट हो गया है, वो यहाँ आएगी और हमारी इसे छोटी सहेली को यानी कि वो बच्ची को देखेगी, वो लगाएगी इसके घर का पता, यानी पुलिस इसके घर का पता लगाएगी कि कौन है। देखिए ये कहानी जो है ना, ये एक मतलब पैटर्न में है, तो ये ऐसा लग रहा है ना जैसे कोई लय टाइप की हो, है ना। मतलब अगर अगर हम यहाँ डायरेक्ट भी लिख सकते थे कि पुलिस आएगी और हमारी वो छोटी बच्ची को देखेगी और उसके घर के पता लगा देगी, लेकिन क्या लिखा, वो लगाएगी इसके घर का पता। तो ऐसा लग रहा है ना कुछ कोटेशन टाइप की बता बनाने की कोशिश की गई है, ठीक है। आगे क्या लिखा है, पुलिस सबके घर का पता लगाती है, उसे मालूम होता है और खोए हुए बच्चों को भी उनके घर पहुंचाती है। इसीलिए हमें पुलिस को बुलाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन कौवा जाके पुलिस से डायरेक्ट तो कोई बात कर नहीं सकता है, और खंबे या लेटर बॉक्स या पेड़ ये तो बिल्कुल भी नहीं बोल सकते हैं। तो इसीलिए ये लोग प्लान बना रहे हैं। अब देखिए नेक्स्ट worksheet में हमें पता चलेगा कि इनका प्लान कहाँ तक की सक्सेसफुल हुआ। चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है प्रश्न नंबर पाँच, यदि पुलिस नहीं आई तो कौवा क्या करेगा? यानी अगर पुलिस नहीं आती है तो कौवे ने दूसरा मतलब प्लान बी क्या बनाया, उसने प्लान ए तो ये बनाया था कि इस तरह से तुम टेढ़े हो जाना, तुम अपनी छाया दिए रहना और मैं शोर मचाऊंगा तो फिर जो है यहाँ पे मतलब कब पुलिस आ जाएगी, लगेगा एक्सीडेंट हुआ है। लेकिन अगर मान लो इन सब के बावजूद भी पुलिस नहीं आई तो उसका प्लान बी क्या था, प्लान बी उसका क्या था, चलिए इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग। वैसे रबली मैं बता देती हूँ, उसका प्लान बी ये था कि वो ज़ोर ज़ोर से चीज़ शोर मचाएगा और लोगों का सामान ला ला के यहाँ इकट्ठा करेगा ताकि वो लोग यहाँ पे खुद ब खुद आ जाए ना, ये उसका प्लान भी था। तो चलिए अब एक काम करते हैं, आंसर को लिखना देख लेते हैं कि कैसे लिखना है। देखिए उसका प्लान बी क्या था कि मैं बराबर यहाँ ज़ोर ज़ोर से काँव काँव करता रहूँगा, लोगों का ध्यान अपनी तरफ यानी इस तरफ खींचूंगा, इधर खींचूंगा, उनकी चीज़ें अपने चोंच से उठा उठा कर लाता लाता जाऊंगा ताकि वो लोग भी इधर आते रहें। ठीक है, तो इस तरह से आप इस आंसर को भी लिख लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ आपको लास्ट में गतिविधि दी गई है, अगर कोई बच्चा अपनों से बिछड़कर अपना घर और माता-पिता को ढूंढ रहा हो तो आप उसकी सहायता कैसे करेंगे, अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। तो देखिए ये सिर्फ आपको चर्चा करना है, इसको आंसर नहीं लिखना है, है ना। तो मैं आपको वर्बली बता देती हूँ, चर्चा ही कर लेते हैं, हम आपस में डिस्कस कर लेते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। देखिए बेटा, फर्स्ट ऑफ ऑल तो सबसे पहली बात तो ये है कि अगर हमें ऐसा कोई बच्चा मिलता है तो हमें सडनली उसके ऊपर मतलब एकदम ही से उसके ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि कभी कभार ऐसा भी होता है कि ये खुद बच्चा पकड़ने वाले लोग होते हैं, इनका प्लान होता है कि कोई बच्चा रोता हुआ जा रहा है, कोई लड़का या कोई लड़की या कोई और बच्चा उसकी मदद करने के लिए आएगा, पूछेगा कहाँ जाना है, वो कहेगा मुझे यहाँ जाना है। अब आपको, आप उसे वहाँ ले जाएंगे, वो सुनसान सी गली होगी, वहाँ पे चार लोग और खड़े होंगे जो आपको किडनैप कर लेंगे। तो पहली बात तो बिल्कुल दिमाग में रखिए कि इस तरह से कभी भी किसी बच्चे को रोता हुआ देखकर आपको उसके साथ नहीं जाना कि अच्छा चलो बेटा मैं आपको छोड़ देता हूँ। नो, बिल्कुल नहीं, ऐसा आप बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर मान लीजिए कोई बच्चा या रो रहा है और आपने देखा है कि बच्चा रो रहा है तो आप उससे पूछेंगे बेटा आपका नाम क्या है या बाबू आप कहाँ रहते हो, क्या करते हो, है ना, पापा क्या करते हैं, उसके बाद सारी पूछेंगे। और फिर नियरेस्ट जो सबसे फेमस प्लेस है, ये मान लीजिए कोई मस्जिद है या कोई मंदिर है या कोई चर्च है, वहाँ जाके आप उस बच्चे को बैठा लेंगे। और अगर कुछ नहीं है तो कम से कम पुलिस स्टेशन तो हो गई, हम्म, वहाँ आप उसे लेके जाएंगे और फिर वहाँ उसकी रिपोर्ट लिखवाएंगे कि किस तरह से वो बेचारा बच्चा जो है वो गुम गया है। देन मस्जिद में या मंदिर में अनाउंसमेंट हो जाती है जिससे पता चल जाता है कि ये बच्चा कौन है और फिर उसके पेरेंट्स जो होते हैं वो उसे आके ले जा सकते हैं, है ना। या आप किसी बड़े बच्चे से कह के उसके माता-पिता को कॉल करवा देंगे। आजकल तो मोबाइल का ज़माना है ना, पहले ज़माने में मोबाइल नहीं होता था, आजकल हर बच्चे को अपने मम्मी पापा का नंबर याद होता है। आप लोगों से भी मैं कहूँगी आप अपने मम्मी पापा और अगर आपकी कोई बहन या भाई है तो आप उनके नंबर ज़बानी याद करें। ठीक है, सबके मोबाइल में फीड होते हैं एक दूसरे के नंबर, लेकिन अगर आप कभी कहीं खो जाते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हम बड़े हो गए हम नहीं खोएंगे, कभी कभार हम लोग घूमने जाते हैं या कहीं दूसरी जगह पे जाते हैं तो वहाँ हमारे खोने के चांसेस होते हैं कि हम खो गए, हम्म, तो उसके लिए आपको मोबाइल नहीं है अगर तो आपको नंबर ज़बानी याद होना चाहिए। तो ख़ास तौर से आप मम्मी और पापा दो नंबर तो हमेशा याद रखें, ठीक है। चलिए तो आज की worksheet को यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.